हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? तो आज का जो टॉपिक है Chapter-3 से है और आज हम देखेंगे speed, velocity and instantaneous velocity. इससे पहले मैं प्रीवियस जो क्लास है आपकी रिकॉल कर देता हूं। प्रीवियस क्लास में हमने देखा था मोशन, हमने जाना था कि मोशन क्या होता है, what is motion, types of motion हमने देखे थे। हमने देखा था कि यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है, नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है। हमने डिफरेंस जाना था कि what is difference between distance and displacement. Distance is what? The path covered, the sum of length of path covered is distance. Distance के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये एक स्केलर क्वांटिटी है, यानी कि इसमें डायरेक्शन का कोई रोल नहीं रहता, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड यहाँ पर रोल प्ले करता है। फिर बात करें डिस्प्लेसमेंट की, तो डिस्प्लेसमेंट के बारे में मैंने आपको क्या बताया था कि, कि it is the shortcut, it is the shortest distance, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है और एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही आपका डिस्प्लेसमेंट होगा। जिन बच्चों ने प्रीवियस क्लास अटेंड नहीं की है मेरी, वो जाकर प्लेलिस्ट में प्रीवियस क्लास देख लेंगे। अलग से मैंने क्लास ट्वेल्थ physics का, क्लास-11th physics का प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, आप सभी जाकर प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं। ठीक है, तो आज इस पर फोकस करते हैं। चलो क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करेंगे हम speed की, कि speed क्या। तो यहां पर आप डेफिनेशन देख पा रहे हैं कि speed is a scalar quantity that refers to how fast an object is moving. Speed ये बताता है कि कोई ऑब्जेक्ट कितना तेज, कितना फास्ट मूव कर रहा है, ठीक है, मोशन कर रहा है। Speed can be thought of as the rate at which, the rate at which an object object covers distance. कहने का मतलब यह है कि अगर speed को अगर आप डिफाइन करना चाहते हैं तो speed इक्वल टू क्या होगा आपका, यहाँ पे speed इक्वल टू होगा आपका डिस्टेंस और अपॉन में आ जाएगा आपके पास यहाँ पे टाइम। ठीक है, तो speed इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। कहने का मतलब ये है कि जो भी डिस्टेंस कवर कर रहे हैं आप, जैसे मान लीजिए आपने टेन किलोमीटर कवर किया, मान लीजिए आपने फाइव मिनट में, तो आपकी speed कितनी हो जाएगी, टेन किलोमीटर पर फाइव मिनट। ऐसे करके आप speed कैलकुलेट करते हो। ठीक है, speed की यूनिट क्या होती है, बेसिक चीजें आप सभी जानते होंगे। speed की यूनिट होती है मीटर पर सेकेंड या किलोमीटर पर आवर, या किलोमीटर पर आवर भी होती है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि speed जो है एक स्केलर क्वांटिटी है। speed एक स्केलर क्वांटिटी है, ध्यान रखिएगा। स्केलर क्वांटिटी कहने का मतलब यह है कि speed के पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, उसका डायरेक्शन से लेना देना नहीं होता है। इसका क्या मतलब है, देखिए मान लीजिए एक ट्रक है, एक ट्रक है कोई, ये कोई ट्रक है, ठीक है, और ये कहीं जा रहा है, ये कहीं जा रहा है, तो ये अजीबोगरीब पाथ कवर कर रहा है, ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया, तो एक पाथ कवर कर रहा है, मतलब कि डिस्टेंस कवर कर रहा है। और यदि आप एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर्टिकुलर टाइम में कवर करते हो, पर्टिकुलर डिस्टेंस पर्टिकुलर टाइम में कवर करते हो, तो वो कहलाती है आपकी speed. तो आप ये कह सकते हो कि वो थर्टी किलोमीटर पर आवर जा रहा है, यानी कि speed का जो मैग्नीट्यूड है, जो वैल्यू क्या है, 30 किलोमीटर पर आवर। लेकिन कहां जा रहा है इससे मतलब नहीं है speed में, बस जा रहा है, ठीक है। लेकिन इसके उलट जब Velocity के आगे जब मैं बात करूंगा तो वहां पे आपको डायरेक्शन भी बताना पड़ेगा। तो ये था speed, जो कि आपको क्या बताता है कि speed is all about distance upon time. Unit क्या होती है इसकी, मीटर पर सेकंड होती है, और सबसे इंपॉर्टेंट ये एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। आई बात समझ में? या आप एक चीज और कह सकते हो आप लोग यहाँ पे, एक सेकंड, कि जो speed होती है, जब speed की हम बात करते हैं तो उसको आप इस तरीके से डिफाइन कर सकते हो, the rate the rate at which any object any object change its position. जब कोई ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन चेंज करता है तो वो क्या है, वो speed से डिफाइन होगी। तो ये था आपका speed. अब आते हैं Velocity में। अब जब हम Velocity की बात करते हैं तो एक एग्जांपल सबसे पहले मैं आपको देता हूं। एग्जांपल देने से पहले थोड़ा सा डेफिनेशन देख लेते हैं। Velocity is a vector quantity. क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। अब वेक्टर क्वांटिटी कहने का मतलब ये है कि इसका मैग्नीट्यूड तो होता ही होता है, एज वेल एज इसका डायरेक्शन भी होता है। तो जब आपसे Velocity पूछा जाएगा तो सेम ट्रक अगर आपका एक पॉइंट ए से कहां पहुंच गया, एक पॉइंट बी पहुंच गया, तो उस टाइम हो सकता है उसकी Velocity 30 किलोमीटर पर आवर हो, बट आपको इतने से काम नहीं चलेगा, आपको बताना पड़ेगा कि किधर जा रहा है, ईस्ट की ओर जा रहा है कि वेस्ट की ओर जा रहा है कि साउथ ईस्ट जा रहा है, डाउनवर्ड जा रहा है, राइटवर्ड जा रहा है, लेफ्टवर्ड जा रहा है, कहां जा रहा है, अपवर्ड जा रहा है, कहां जा रहा है, ये आपको बताना पड़ेगा। जब भी कभी Velocity की बात आती है तो आपको डायरेक्शन वहां पर शो करना पड़ता है। बस यही फर्क है किसमें, Velocity में और speed में। चलिए मान लीजिए कोई ट्रक जा रहा है और आपका फोकस सिर्फ उसके डिस्टेंस कवर करने में है, तो दैट इज speed. और वही ट्रक डिस्टेंस, जो भी उसका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, डिस्टेंस नहीं, कितना उसका डिस्प्लेसमेंट हुआ, मतलब उसकी इनिशियल पोजीशन क्या थी, उसकी फाइनल पोजीशन क्या थी, अगर आपका इसमें फोकस है। और डिस्प्लेसमेंट एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में होता है, डिस्प्लेसमेंट एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में होता है, तो अगर आपको उसके डिस्प्लेसमेंट और डायरेक्शन में इंटरेस्ट है तो आप Velocity की बात कर रहे हैं। लेकिन अगर आपको सिर्फ इससे मतलब है कि वो कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है एक पर्टिकुलर टाइम में, तो वो speed है। ओके, इज दैट क्लियर? तो Velocity की जब हम बात करते हैं तो यहां पर जो Velocity आपकी होगी उसको आप शो करेंगे डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम से। किसे शो करेंगे आप लोग? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम से। जो बच्चे नए जुड़ रहे हैं अपनी अटेंडेंस देते जाएंगे साथ ही साथ, और साथ ही साथ लिंक शेयर भी करते जाएं, और बाकी बच्चों को भी आप यहाँ पे जोड़ें और क्लास अटेंड करवाएं, क्योंकि आगे चल के जो भी मैं आपके टेस्ट लूंगा इसी लेक्चर्स में से लूंगा, और आपको जो नोट्स मिलेंगे वो भी इसी लेक्चर्स में से मिलेंगे। ओके, असेसमेंट भी करने को दूंगा आपको मैं इसी में से।
तो सभी बच्चों को आप बता दीजिए क्लास अटेंड करना है, रेगुलर अटेंड करना है और जो भी टास्क दिया जाएगा वो पूरा करना है। इसके अलावा हाँ, Velocity की बात कर रहे थे हम, तो Velocity इक्वल टू क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, मतलब इसका एक मैग्नीट्यूड होता है, मैग्नीट्यूड मतलब इसकी एक क्वांटिटेटिव वैल्यू होती है और एक डायरेक्शन होता है। इसके अलावा बात करें अगर यूनिट की, यूनिट क्या होता है? यूनिट इसकी भी मीटर पर सेकेंड ही होती है या किलोमीटर पर आवर। ओके, तो ये होगी बात Velocity की। अब इसके साथ बात कर लेते हैं एवरेज Speed की। अब एवरेज Speed क्या है? मान लीजिए कि आप ए से बी तक गए, ए से बी तक गए, बीच में पी पड़ता है, तो ए से पी तक आपकी Speed कितनी थी? 100 किलोमीटर पर आवर। और पी से बी कितनी थी? मान लीजिए 200 किलोमीटर पर आवर। आई बात समझ में? तो अगर मैं आपसे बोलता हूं कि एवरेज Speed क्या थी, तो आपको क्या करना है कि आपको चेक करना है कि आपने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया। आपने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया? पहले तो 100 किया, एक घंटे में कितना कवर किया आपने? 100 किलोमीटर। फिर एक घंटे में कितना कवर किया आपने? 200 किलोमीटर। तो मतलब टोटल दो घंटे में आपने कितना कवर किया? 100 और 2, 200, 300 घंटे आपने कवर किया। कितना कवर किया आपने? 300 घंटे कवर किए। मतलब आपकी औसतन Speed कितनी हो जाएगी आपकी? 150 किलोमीटर पर आवर। ये एग्जैक्ट Speed नहीं है। एग्जैक्ट Speed कौन बताएगा? एग्जैक्ट Speed बताएगा आपका जो माइलोमीटर देख रहा होगा वो बताएगा। ये तो आपका एक हिसाब किताब है। जैसे मान लीजिए आप घर से निकले, आपको शहडोल जाना है, तो आप घर से बाइक निकाले, ठीक है, आप 10 बजे निकले, 10 बजे निकले, उसके बाद आप कहाँ चले गए? मान लीजिए आप हवाई अड्डा चले गए, उसके बाद आप लालपुर पहुंचे, और लालपुर पहुंचने के बाद आप पहुंच गए शहडोल। तो आप दो तीन जगह रुके, कभी Speed ज्यादा रही होगी, कभी Speed कम रही होगी, ओके। फिर जब आप 11 बजे पहुंच गए तो आपने देखा कि यार शहडोल टोटल 20 किलोमीटर दूर है और मैं करीब आधे घंटे में आ गया, करीब आधे घंटे में आ गया। तो 20 किलोमीटर अगर आधे घंटे में कवर कर रहा है, ठीक है, तो एक घंटे में कितना कवर किया होगा? 40 किलोमीटर। मतलब Speed कितनी होगी उसकी? 40 किलोमीटर पर आवर। तो उसने औसत निकाल लिया कि औसतन मेरी Speed 40 किलोमीटर पर आवर रही होगी, एग्जैक्ट नहीं रही होगी, बस उसने पूरा हिसाब किताब देखा कि हाँ यार मैं इतने बजे निकला था, इतने बजे पहुंच गया, ओवरऑल मेरी Speed इतनी रही होगी। लेकिन एवरेज Velocity का कॉन्सेप्ट अलग होता है। एवरेज Velocity डिपेंड करती है आपके डिस्प्लेसमेंट पर। मैं आपको बता देता हूं, मान लीजिए आप ए पॉइंट पर निकले, ए पॉइंट से स्टार्ट किए, आप कहां गए? बी पॉइंट गए और वापस आ गए आप यहां पे। वापस आप कहां पे आ गए? ए पे आ गए। आप अपने घर से शहडोल गए, शहडोल से वापस घर आ गए, आपकी एवरेज Velocity जीरो होगी। आपकी एवरेज Velocity जीरो होगी क्योंकि आपका डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ, क्योंकि आपका जो, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जो होता है आपका, जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो क्या होता है? Final position minus initial position. तो आपकी फाइनल पोजीशन भी ए थी, इनिशियल पोजीशन भी ए थी, तो आपका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? जीरो हुआ। अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो हुआ तो आपकी एवरेज Velocity कितनी होगी? जीरो होगी। तो ये बात ध्यान दीजिएगा कि अगर एवरेज Speed पूछता है आप घर से शहडोल गए, शहडोल से वापस घर आ गए, तो आपकी एवरेज Speed जीरो नहीं होगी, क्योंकि हो सकता है ट्वेंटी आपने कवर किया, ट्वेंटी आप लौट कर आए, आने जाने में टोटल दो घंटे लगे, तो आप क्या करोगे ट्वेंटी और आने जाने दो घंटे लगे, तो आप बोलोगे मेरी औसत Speed ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर रही होगी ऐसे। लेकिन अगर यही चीज आप एवरेज Velocity के केस में कहो कि एवरेज Velocity क्या है, तो एवरेज Velocity के लिए आपको निकालना पड़ेगा डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट तो हुआ ही नहीं आपका, आपका फाइनल जो पोजीशन थी वो भी ए थी। भाई आप ए से ना निकले, आप ए से निकले, बी की ओर गए और वापस आ गए, ए गए वापस घर आ गए, तो इस पूरी जर्नी के दौरान, आने और जाने के दौरान आपकी पोजीशन चेंज नहीं हो रही। एक सेकंड, इस पूरी जर्नी के दौरान आपकी पोजीशन चेंज हुई क्या? नहीं चेंज हुई। जिसको समझ में आ रहा है यस लिखे, जिसको समझ में नहीं आ रहा है नो लिखे, और डाउट पूछे, और डाउट पूछना है, डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं, जीरो डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो इस कंडीशन को आप बोलते हैं जीरो Velocity. आई बात समझ में? तो चलो एक बार रिकॉल कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ से मैं एक नई चीज पढ़ाऊँगा आपको। Speed क्या है? Speed is distance upon time. जब आपका फोकस सिर्फ डिस्टेंस कवर्ड पे होता है, पाथ कवर्ड पे होता है कि यार एक घंटे में इतना पाथ तुमने कवर कर लिया, डायरेक्शन से मतलब नहीं है, then तब आप बात कर रहे हैं, then you are talking about speed, that is speed. Speed is the rate of change of position. Position का चेंज होना ही क्या है आपका Speed है, या path covered in particular time is called speed. अब बात करते हैं Velocity की। Velocity की जब हम बात कर रहे हैं तो वहां पे उसको पाथ कितना कवर कर रहा है उससे मतलब नहीं है, उसका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ उससे मतलब है। आई बात समझ में? ये देखिएगा, ये देखिएगा यहाँ पे ए से बी जाना है आपको, यहां पर बी है। अब आप ये पांच किलोमीटर गए और ये आप गए छह किलोमीटर, और सपोज कर लीजिए मैं पाइथागोरस नहीं लगा रहा हूं, मान लीजिए सेवन किलोमीटर है, तो अगर डिस्टेंस के हिसाब से देखा जाए तो आपने छह पांच ग्यारह किलोमीटर कवर किया। कितना कवर किया डिस्टेंस आपने? इलेवन किलोमीटर कवर किया, और हो सकता है आपने ये एक घंटे में कवर कर लिया हो। टाइम कितना था आपका? वन आवर था। तो आपकी Speed क्या रही होगी? Distance upon time eleven upon one, यानी कि इलेवन किलोमीटर पर आवर। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं आपका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, तो डिस्प्लेसमेंट बेटा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है, ए से बी आपका डिस्प्लेसमेंट ये हुआ है, और ये कितना है आपका डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे कितना है आपका सेवन ही है, और हो सकता है आपने ये भी एक घंटे में कवर किया हो, तो आप, तब आपका जो Velocity होगी वो होगी सेवन किलोमीटर पर आवर। यानी कि जब आप बात करेंगे इसको, अच्छा यहाँ पे आपको दिखा नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे मैं हूं, तो इसको एक बार मैं मिटा देता हूं पूरा।
चलिए मान लीजिए ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये आप, हम्म, ये सेवन किलोमीटर, ये फाइव किलोमीटर और ये सिक्स किलोमीटर। अगर आप ऐसे गए हैं, ठीक है, तो ये आपने डिस्टेंस कवर किया, क्योंकि आप ऐसे भी जा सकते थे, लेकिन आपने डिस्टेंस कवर, हो सकता है रोड ऐसी बनी हो, ये आपने डिस्टेंस कवर किया और डिस्टेंस कवर किया तो डिस्टेंस कितना कवर किया आपने, eleven kilometre, eleven kilometre. Time हो सकता है आपने एक घंटे लिए हो, तो आपका Speed कितना आएगा, इलेवन किलोमीटर पर आवर आएगा। लेकिन मैं आपसे अगर बात करूँ Velocity की, अगर मैं बात करता हूँ आपसे, तो Velocity में आप पाथ कवर नहीं देखते हो, भले आप ऐसे गए थे, भले आप ऐसे गए थे, आपका डिस्प्लेसमेंट इतना ही हुआ है, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, इतने, इससे छोटा डिस्टेंस कहीं बना पाओगे नहीं बना पाओगे ना। तो डिस्प्लेसमेंट आपका कितना हुआ, सेवन ही हुआ। टाइम कितना लिया मान लीजिए आपने एक घंटे लिए, तो आपकी Velocity कितनी थी, Velocity आपकी सेवन किलोमीटर पर आवर रही होगी। Okay, is that clear everyone? तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फॉर्मूला, एवरेज Velocity का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका del x upon del t, ठीक है। और एवरेज Speed का आप जानते हो, total distance upon total time, ठीक है। एवरेज Velocity को आप और अगर तरीके से लिखना चाहो तो आप ऐसे लिख सकते हो, डेल एक्स का मतलब होता है final position minus initial position, और डेल टी का मतलब क्या होता है, final time minus initial time. Okay, अब अगला जो हमारा टॉपिक है that is instantaneous Velocity. बेटा जो आपके डाउट हैं, कुछ बच्चों को हो सकता है समझ में ना आया हो, टेंशन ना लो, दोबारा वीडियो बना दूँगा आपके डाउट का, टेंशन नहीं लेना है। एक हजार बार पूछोगे एक हजार बार बताऊँगा, लेकिन क्लास अटेंड करना है, डाउट पूछना है, व्हाट्सएप में भी आप डाउट पूछ सकते हो, भेज सकते हो, टेंशन नहीं लेना। नहीं समझ में आएगा दोबारा बताऊँगा, बट कनेक्ट रहो, लाइव क्लास अटेंड करो और जो नहीं बन रहा है पूछते जाओ। Instantaneous Velocity, अब सपोज करिए, पहले इसका तो डेफिनेशन लिख देता हूँ। The velocity, the velocity which gives, notes बनाते जाइए, जो मैं बात बोलते जा रहा हूँ, जो आपको इंपॉर्टेंट लग रही है उसको आप नोट डाउन करते जाइए, पेन कॉपी लेके बैठा करिए। The velocity which gives exact, exact value at given time interval, at given time interval, the velocity which gives exact value at given time interval. अब ध्यान से देखिएगा, मान लीजिए आपको, आप एक पॉइंट ए से गए, आप एक पॉइंट ए से जा रहे हैं, कहां, बी जा रहे हैं। आप पॉइंट ए से कहां जा रहे हैं, बी जा रहे हैं और रास्ते में पड़ता है पी। अब ए से बी आपकी speed हो सकता है 100 किलोमीटर, speed लो, Velocity लो, जो भी ले लो, पहले कॉन्सेप्ट को समझो, 100 किलोमीटर पर आ रही हो। लेकिन अगर आपसे पूछूं कि इस रास्ते, रास्ते में जो एक गांव पड़ा पी, वो जब गांव क्रॉस हुआ तब आपकी speed क्या थी, तो आप बता पाओगे? नहीं बता पाओगे। सिर्फ वही बता पाएगा जो माइलोमीटर के सामने है। इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंट, एट इंस्टेंट उसकी Velocity क्या थी, मतलब कि अगर आप 10 बजे घर से निकले, ठीक है, और यदि आप बाइक चला रहे हो, मैं आपको कॉल करूं दस बज के दो मिनट में, मैं आपसे बोलूं कि यार तेरी Velocity क्या है, तो आप कहां देखोगे? माइलोमीटर में देखोगे, और आप बोलोगे यार मैं सब्जी मंडी हूं, मेरी Speed 5 किलोमीटर पर आवर है। ये instantaneous Velocity है। दस बज के पांच मिनट में मैंने आपको कॉल किया, मैंने पूछा अब कहां है, तो आप बोलोगे हाईवे पे हूं। हाईवे पे आपने 40 किलोमीटर पर आवर की Speed पकड़ी है। मतलब देखो हर एक इंस्टेंट पे Velocity अलग अलग होना। सपोज करो एक ट्रेन जा रही है, खंडवा से जा रही है, मान लीजिए इटारसी जा रही है। अब खंडवा से इटारसी आप एवरेज Speed निकाल लोगे कि यार खंडवा से इटारसी 400 किलोमीटर है, 2 घंटे में ट्रेन आ गई या 3 घंटे में ट्रेन आ गई, तो ट्रेन की Speed रही होगी 200 किलोमीटर या जो भी 150 किलोमीटर रही होगी। ये आपने ही पूरा कैलकुलेशन कर लिया, मैथमेटिक्स आपने लगा लिया। लेकिन अगर आपसे मैं बोलूं कि ट्रेन खंडवा से निकलती है 10 बजे और पहुंचती है भोपाल 2 बजे, ठीक है, तो बारह बज के दो मिनट में ट्रेन की Velocity क्या रही होगी बता पाओगे? नहीं बता पाओगे। यही जो एग्जैक्ट Velocity है ना, इसे बोलते हैं instantaneous Velocity. और इसलिए यहां पे मैंने लिखा हुआ है क्या, the velocity which gives exact value at given time interval. तो फिर इसको निकाले कैसे, ये जो वैल्यू है एट इंस्टेंट कैसे निकाले, तो इसके लिए तरीके हैं, इसके लिए तरीके हैं। आ, बेटा स्क्रीनशॉट ले लो इसका, क्योंकि मैं इसको मिटाने वाला हूं। स्क्रीनशॉट ले लिया, ले लिया, चलो ये मिटा दिया। अब ध्यान देना, करना क्या है आपको कि जो instantaneous Velocity होती है, डेफिनेशन आपने लिख ली। अब instantaneous Velocity की जो वैल्यू होती है, Velocity इक्वल टू क्या होता है बेटा आपका, एक्स अपॉन टी होता है ना। Instantaneous Velocity क्या होगा आपका, dx upon dt। हाँ, डिफरेंशिएशन dx upon dt, यानी you are differentiating, differentiating with respect to time. आप पोजीशन को टाइम के रेस्पेक्ट में क्या कर रहे हो, डिफरेंशिएट कर रहे हो। तो ये बेटा instantaneous Velocity का फॉर्मूला है। एक आपको न्यूमेरिकल देता हूं, उससे आपको चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। न्यूमेरिकल ध्यान दीजिएगा, मिटा रहा हूं इसको, स्क्रीनशॉट ले लेना।
देखो दो चीजें निकालनी है। सबसे पहले speed, फाइंड speed, speed की वैल्यू निकालनी है। अगर आपका जो डिस्प्लेसमेंट है, अगर आपका जो डिस्प्लेसमेंट है या डिस्टेंस है जो, उसको आप कुछ इस तरीके से शो करते हैं, three t square plus two t plus two at t equal to, दो minute, at t equal to five second, at t equal to five second. एक क्वेश्चन है कि speed निकालो अगर डिस्टेंस की इक्वेशन ही हुई, एक्स क्या है आपका, एक्स आपका यहाँ पे डिस्टेंस है, ठीक है। तो speed इक्वल टू बेटा होता क्या है बताओ, speed इक्वल टू होता है आपका डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो डिस्टेंस क्या दिया आपके सामने बताइए, three t square plus two t plus two दिया हुआ है, डिवाइड बाय टाइम कितना दिया हुआ है आपका, फाइव दिया हुआ है ना। तो एक काम करो, जहां जहां पे टी है वहां वहां पे क्या ले लो आप, टाइम ले लो। फाइव का square plus two into t कितना हो जाएगा यहाँ पे, फाइव हो जाएगा प्लस टू और डिवाइड बाय कितना हो जाएगा यहाँ आपका, यहाँ पे फाइव हो जाएगा। जब फाइव हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव सेवेंटी फाइव हो जाएगा। यहाँ पे सॉल्व करते जाओ पूरा, फाइव टू जाए कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे टेन हो जाएगा, ये टू और ये हो जाएगा आपका फाइव। इन शॉर्ट आप सॉल्व करोगे तो eighty five, eighty seven upon five, cut कर दो तो लगभग कितना आएगा, फाइव वन जा फाइव, थ्री थर्टी सेवन और फाइव सेवन जा, लगभग सेवनटीन किलोमीटर पर आवर क्या आ जाएगी, speed आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, सेवनटीन किलोमीटर पर आवर। फिर से देखना बेटा, एक डिस्टेंस की इक्वेशन दी हुई है three t square plus two t plus two और हमको t equal to five second, मतलब पांच सेकंड पर आपके बाइक की या का, कार की speed क्या रही होगी वो निकालना है। तो हमने t की वैल्यू सब जगह पटक दी, तो क्या आ गया आपका, डिस्टेंस आ गया पूरा, कितना आया आपका 87 आया डिस्टेंस। समय कितना था आपका पांच सेकंड पे, पांच सेकंड में क्या speed रही होगी, तो आपने निकाला कि 17 किलोमीटर पर, सॉरी किलोमीटर नहीं मीटर पर सेकंड में है ये, तो 17 जो भी यूनिट है उसके हिसाब से यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर सेम क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट लेना, अगर सेम क्वेश्चन में आपको Velocity निकालने के लिए दूं तो कैसे दूंगा, सेम क्वेश्चन, ये देखिए speed है ना, speed कितना है 17 के आसपास आया है। अब अगर सेम क्वेश्चन मैं आपको कुछ इस फॉर्म में दूं, मिटा लेता हूं थोड़ा सा बेटा, थोड़ा सा हो सकता है आपको कॉम्प्लेक्स लगे, जिनको समझ में नहीं आ रहा बेटा घबराना नहीं है, दोबारा बताऊंगा, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन ठीक है, मेरा साथ दोगे ठीक है तो कॉन्सेप्ट बहुत जल्दी क्लियर होंगे। शुरू में हो सकता है आपको समझ में ना आए, लेकिन धीरे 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 प्रैक्टिस से आपको चीजें समझ में आएंगी, ठीक है, टेंशन नहीं लेना है।
ओके, चलो अब आपको निकालना है क्या, Velocity. क्या फाइंड करना है आपको, Velocity. Velocity फाइंड करने का जो क्वेश्चन होगा वो कैसे आएगा देखते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा, इससे टोटल क्लियर हो जाएगा कि करना क्या चाह रहा हूं मैं। अब आपको Velocity फाइंड करना है, सेम दिया है, डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या दी हुई है, three t square plus two t plus two, और पूछ रहा है कि आपको बताना है instantaneous velocity from t equal to zero, zero नहीं वन ले लो, from one second to t equal to five second, कितना, फाइव सेकेंड। आप कैसे निकालेंगे, एक सेकेंड से पांच सेकेंड के बीच में, ध्यान देना बेटा, दस बज के दो मिनट से दस बज के तीन मिनट के बीच में उसकी Velocity क्या रही होगी, कौन बताएगा, माइलोमीटर वाला, लेकिन हम यहाँ पे मैथमेटिक्स से निकाल लेंगे। देखो कैसे, Velocity, एवरेज Velocity निकालनी है ना, तो एवरेज Velocity इक्वल टू क्या होता है बोलो, X F minus X I upon क्या होता है, T F minus T I होता है बेटा, होता है कि नहीं होता, होता है ना। अब आप लोग मुझे बताओ एक्स एफ क्या होगा, एक्स एफ मतलब हो जाएगा आपका थ्री, फाइनल टाइम क्या है आपका फाइव वन, याद रखना ये आपका इनिशियल टाइम है, ये आपका फाइनल टाइम है। तो जब आप एक्स एफ निकालोगे ना, जब आप एक्स एफ निकालोगे तो यहाँ पे टी एफ टी एफ हो जाएगा। फाइनल टाइम क्या था आपका फाइव था ना, तो फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा बेटा पच्चीस, ये तो निकाल चुके हो आप लोग है ना, ये हो जाएगा आपका टेन, ये हो जाएगा आपका टू, एक्स एफ कितना आ जाएगा पच्चीस नहीं पचहत्तर दस, पचासी तो सतासी, कितना आ गया सतासी आ गया। वैसे ही एक्स आई निकालो, तो जब एक्स आई निकालोगे तो टी क्या हो जाएगा आपका, टी आई हो जाएगा, टी आई हो जाएगा। रखो यहाँ पे टी, टी स्क्वायर कितना हो जाएगा बताइए, वन है तो वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन, फिर टू इंटू कितना हो जाएगा आपका वन, फिर कितना हो जाएगा आपका टू, कितना हो गया थ्री वन जा थ्री, और तीन और दो कितना हो जाएगा पांच और सेवन, यहाँ पे कितना हो गया बेटा सेवन हो गया। अब एवरेज Velocity आप निकाल रहे हो तो कितना आएगा बताओ, एक्स एफ की वैल्यू कितनी आई एट्टी सेवन, एक्स आई की वैल्यू कितनी आई सेवन, डिवाइड कर दो। अब T F minus T I, T F कितना है आपका फाइव माइनस टी आई कितना है वन, तो एक काम करो एट्टी सेवन में से सेवन माइनस करो कितना आएगा एट्टी, फाइव में से वन माइनस करो कितना आएगा फोर, कट रहा है। हम्म, एवरेज Velocity कितनी आई बेटा उसकी, एवरेज Velocity रही होगी ट्वेंटी, जो भी किलोमीटर जो भी यहाँ पे हमने लिया होगा पर सेकेंड, ठीक है, ट्वेंटी मीटर या किलोमीटर जो भी हमने यहाँ पे किलोमीटर को कि मैंने डिफाइन नहीं किया है, किलोमीटर में नहीं है, मान लो मीटर में दिया हुआ है, तो मीटर पर सेकेंड। लास्ट टाइम कितना आया था आपका सेवेंटी मीटर पर सेकेंड, और ये कितना है आपका ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, मतलब कि एक सेकेंड से पांच सेकेंड के बीच में उसकी जो speed थी वो ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड थी। आई बात समझ में? अब निकाल सकते हो, अगर आपको क्या पता चल जाए, उसके डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन पता चल जाए, सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए आपको, डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन किसके रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में, अगर पता चल जाए तो आप एट इंस्टेंट बता सकते हो कि तीन बज के दो मिनट में या तीन बज के पांच मिनट में या ये दोनों के बीच में उसकी Velocity कितनी रही होगी। This is the beauty of physics and mathematics. Okay, तो ये थी हमारी आज की क्लास। हो सकता है आपको कुछ चीजें समझ में नहीं आई हो, क्लास क्योंकि थोड़ा सा बड़ी हो गई है, बट I hope कि जितना भी मैंने पढ़ाया है दोबारा वीडियो देखो, कई बार देखो, समझ में आएगा, बिल्कुल आएगा। नहीं आ रहा है व्हाट्सएप में डाउट भेजो, दोबारा बताऊंगा। याद रखना मैं एक हजार बार बताऊंगा आपको वो चीज, लेकिन आपको मेहनत करना पड़ेगा अगर समझ में नहीं आ रहा है तो, ठीक है। तो मिलके आपका इलेवेंथ बढ़िया करते हैं। इलेवेंथ आपका बेस है, बेसिक है, ट्वेल्थ में काम आएगा। तरीके से पढ़ो और मिलकर करेंगे, मजा आएगा पढ़ने में। ओके, तो आज की क्लास यहीं पे ऊपर, बाय बाय।